अधनियत्यक जी और कॉंग्रेस का माँ भारती के प्रती प्रेम क्या रहा है भारत के वाश्चियों के प्रती प्रेम क्या रहा है एक सच्चाई बड़े दुख के साथ मैं इस सदन के सामने रखना चाहतू हूँ यह पीड़ा वो नहीं समझ पाएंगे मैं दाओ और तिसके चप्पे चप्पे पर घुमा हूँ अव्यक्ति हो जी और राज रिती में कुछ नहीं सा तब भी मने पैर वहां गिस्ता सा मेरा एक एमोशनल एटेज्मेंट है उस छेत्र के पति इनको अंदाज नहीं मानिय अद्धिक जी मैं तीन प्रसंग आपके सामने रखना चाहता हूँ और बड़े दर्ग के साथ कहना चाहता हूँ देशवासी भी सुन रहे हैं पहली गटना पांच मार्थ 1966 पांच मार्थ 1966 इस दिन कॉंग्रेस ने मिजोरम में आज सहाए नागरी को पर अपनी वायू सेना के माद्यम से हमला करवाया था और बड़ा गंबीर विवाद हुआ था कॉंग्रेस वाले जवाब दे क्या वो किसी दूसरे देश की वायू सेना थी क्या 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 मिजोरम के लोग मेरे देश के नागरी नहीं थे क्या क्या उनकी सुरक्षा ये भारत सरकार की दिमेवारी थीक नहीं थी पांच मार्ण उनिशो चासट वायू सेना से हमला करवाया गया निर्दोस नागरी को पर हमला करवाया गया और मानियत देख जी आज भी मिजोरम में पांच मार्ण को आज भी पूरा मिजोरम शोक मनाता है उस दर्द को मिजोरम भूलनी पा रहा है कभी उन्होंने महरम लगाने की कोशिश नहीं किये खाओ भरने का प्रयास तक नहीं किया है कभी उनको इसका दुख नहीं हुआ है और कॉंग्रेस ने इस सज को देश के सामने च्छिपाया है दोस्तों ये सत्य देश से उन्होंने च्छिपाया है क्या अपने ही देश में भायुसेना से हमला करवाना कौन था उसमाय इंद्रा गांधी अकाल तक्त पर हमला हुआ है तो अजबी भी हमारी स्मृति में उनको मिजोरम में उसके पहले यादत लग गई थी और इसलिए अकाल तक्त पर हमला करने तक वो पहुँचे थी मेरे ही देश में और यहां में उपदेद दे रहे हैं अजबी अजबी जी नौर्स इसमें वहां के लोगों के बिस्वास की इनों ने हट्या किये और गाव किसी ने किसी समस्या के रूप में उभर करके आते हैं उन्हीं के कार्ना में है अजबी जी मैं दूसरी घटना के बड़न करना चाहता हूँ और वह घटना है 1962 1962 का वह खौपनाक रेडियो प्रसारण आज भी शूल की तरह दौसरी के लोगों को चूब रहा है पंडित मैरू ने 1962 में जब देश के उपर चाइना का हमला चल रहा था देश के हर कौने में लोग अपनी रक्षा के लिए भारत से अप्रिक्षा करके बैटे थे उनको कोई मदद मिलेगी उनकी जान माल की रक्षा होगी देश बच जाएगा लोग अपने हादनों से लड़ाई लेंडे के लिए मादान में उतरे हुए थे ऐसी विकट घड़ी में दिल्ली के शासन पर बैटे हुए और उस समय पर एक मातर जो नेता हुआ करते थे पंडित नहरू ने रेडियो पर क्या कहा था उन्होंने कहा था यह हाल करके रखता था उन्होंने वो प्रशारा आज भी असम के लोगों के लिए एक नस्तर की तरह चूपता रहता है और किस प्रकार थे उस समय है नहरू जी ने उन्हें अपने भाग्ये पर छोड़ जीने के लिए मजबूर कर दिया था यह हमसे हिसाब मांग रहे हैं हादर नियदक जी यहाँ चले गए लोहिया बादी गुदुकों में भी सुनाना चाहता था जो लोग अपने आपको लोहिया जी का बारिश कहते हैं और जो कल सदन में बड़े उचल उचल करके बोल रहे था हाथ लंबे चौड़े करनी के कोशिच कर रहे था लोहिया जी ने नेरू जी पर गंबीर आरोप लगाया था और लोहिया जी ने कहा था और वारोप था कि जान बुझकर नेरू जी नौर्थ इसका विकास नहीं कर रहे जान बुझकर के नहीं कर रहे और लोहिया जी के शब्दत है ये कितनी लापरवाई वाली और कितनी खतरनाग बात है लोहिया जी के शक्त है ये कितनी लापरवाई लापरवाई वाली और कितनी खतरनाग बात है तीस हजार स्क्वेर मिल्क से बड़े छेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके उसे हर तरह के विकास से वन्चित कर दिया गया है ये लोहिया जीने नहरू पर आरोप लगाया था कि नौर्थ इसके लिए तुम्हारा रवहिया क्या है ये कहा था नौर्थ इसके लोगों के रुदय को उनकी भावनाओं को आपने कभी समझने की कोशिश ने किये मेरे मंत्री परिशत के चार सो मंत्री रात्री निवास करके और अखेले स्टेट हेड़कॉटर पर नहीं डिस्ट्रिक हेड़कॉटर और मैं स्वें 50 बार गया ये आकड़ा नहीं है सिरफ ये साधना है ये नौर्थ इस जप्रती समरपन है